उत्तर भारत के राजियों में कभी धूप तो कभी बारिश कल सिलसिला जारी है कई राजियों में लागातार बदल रहे मौसम के बीच रवीवार को चटक धूप भी खिली जिससे कई दिनों से ठंड जेल रहे लोगों को रहात का एसास भी हुआ हाला कि मौसम विभाग का कहना है कि बुद्वार को एक बार फिर मौसम करवट ले सकता है और कई राजियों में ठंड बढ़ सकती है मौसम विभाग की माने तो आज राजधानी दिल्ली के तापमान में और बड़ोतरी होने की संभावना है हाला कि बुद्वार से एक बार फिर मौसम बिगड सकता है मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार और अगले दो से तीन दिन मौसम फिर बिगडा रहेगा इस बीच पस्चिमी विक्षोब के कारण पहाड़ी इलाकों में बर्फवारी जारी रहेगी उत्राखंड में कल यानि मंगलवार से हलकी बारिश और बर्फवारी का अनुमान लगाया गया है वहीं रविवार को उत्राखंड में मौसम साफ बना रहेगा बर्फवारी रुकने के बाद कल चमबा धनौलटी मोटर मार्क को गारियों की आवजाही के लिए तीन दिन बाद खोल दिया गया जबकि गंगोतरी और यमुनोतरी हाईवे अभी भी बंद पड़े हुए है इस बीच कल हरीदवार में धूप किली लेकिन पहाडी इलाकों में बर्फ पिगलने से यहां दिन बर तेज हवाज चलती रही जिससे लोगों को ठंड से राहत नहीं मिली मौसम विभाग की माने तो मसूरी में आने वाले दिनों में मौसम साफ रह सकता है IMD के अनुसार यहां हलकी धूब भी निकल सकती है जिससे लोगों को काफी रहत मिलेगी उधर UP में आने वाले दो दिनों में कडाके की ठंड पढ़ने का अनुमान लगाया गया है इसके अलावा पंजाब और विहार में सर्दी के लिहाज से अगले 24 घंटों में भारी हो सकते हैं IMD के अनुसार अगले 3 दिनों के दोरान उत्तर प्रदेश में घना कोरा चाया रह सकता है ऐसा अनुमान जताया गया है वहीं अगले 2-3 दिनों में दिनली, पंजाब, हरियाना और चंडीगर में भी घना कोरा चाया रह सकता है प्यूर्ट पोवड, मार्केट टाइम्स टीवी